Hello friends, welcome to Mamta Mishra and cooking. आज मैं paneer ke pakode बनाने वाली हूँ और वो भी एक नए ट्विस्ट के साथ। वैसे तो आप थंबनेल पढ़ करके या वीडियो का टाइटल पढ़कर समझ ही गए होंगे कि ट्विस्ट होगा क्या। ये पकौड़े ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट मुलायम रहने वाले हैं और फीके तो बिल्कुल नहीं लगेंगे, अंदर भी खा के आपको बहुत मजा आने वाला है। फिर चलिए बनाते हैं हाई प्रोटीन वाले पनीर के बहुत ही टेस्टी पकौड़े। पकौड़े बनाने के लिए चलिए बेटर तैयार कर लेते हैं। तो इस कप से माप करके मैंने एक कप लिया है बेसन। अब बेसन चावल के आटे का दुगुना रहेगा और ये मैंने छोटी कटोरी से एक कटोरी ली है, दो से तीन चम्मच ही होगा चावल का आटा। और ये बारीक कटे हुई हम मैंने हरी मिर्च लिया है, एक ही मिर्च मैंने बारीक कट करके डाला है। और ये धनिया पत्ती मैंने कट करके चॉप करके डाला है। अब कुछ मसाले डालूंगी, उसमें मैं हल्दी डाल रही हूँ। हल्दी मैंने ये छोटे वाले चम्मच से आधा चम्मच लिया है। और अब इसके साथ ही हम डालने वाले हैं ये अजवाइन। तो अजवाइन को आप हाफ टेबल स्पून लीजिएगा और हाथ में अच्छी तरह से क्रश करके रगड़ करके तब डालिएगा। रगड़ने से इसके फ्लेवर जग जाते हैं और जो भी डिश बनता है वो बहुत ही टेस्टी बनता है। और ये मैंने आधे चम्मच के करीब ये कश्मीरी लाल मिर्च लिया है, इससे कलर बड़ा अच्छा आ जाता है। और ये धनिया पाउडर लिया है, ये भी मैंने आधा चम्मच ही लिया है। और अब मैं इसके साथ ही लेने वाली हूँ गरम मसाला। तो गरम मसाला आप एक चौथाई चम्मच ही लीजिएगा, बहुत ज़रा सा। और मैं अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालने वाली हूँ। तो मेरे को एक चम्मच नमक लग जाएगा, लेकिन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा नमक। सारे मसाले अब मैंने डाल दिया है, अब मैं इनको सूखा ही मिक्स करूंगी। तो मैं विस्कर के मदद से मिक्स कर रही हूँ, आप इसको चम्मच के हेल्प से भी मिक्स कर सकते हैं। अच्छी तरह से एक बार सूखा मिक्स कर लीजिएगा, फिर इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। एक साथ एक बार में ज़्यादा पानी मत ऐड कीजिएगा, नहीं, नहीं तो लम्स पड़ जाएंगे। तो इसलिए आप थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालिएगा और इसको साथ में मिलाते जाइएगा और एक ही डायरेक्शन में कोशिश कीजिएगा मिलाने का। इससे एयर बबल्स जो होते हैं ना, वो क्रिएट होते हैं। अब हमारा ये बन करके बेटर बिल्कुल रेडी है। मैं आपको चम्मच से दिखा भी रही हूँ कि इसका थिकनेस कितना रहना चाहिए, बिल्कुल ऐसा ही रहना चाहिए। थोड़ी सी गाढ़ी रहेगी, बहुत पतली नहीं रहेगी, लेकिन हाँ एकदम फ्लोई कंसिस्टेंसी होती है ना, वैसी आपको बना करके रेडी करना है। अब इसे ढक करके पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ दीजिए और तब तक चलिए हम बाकी प्रिपरेशन करते हैं। तो ये हमारा पनीर है। पनीर बहुत ज़्यादा नहीं है, सौ ग्राम या डेढ़ सौ ग्राम के बीच में ही होगा। मैं थोड़े ही पकौड़े बनाने वाली हूँ, लेकिन आपको सारे स्टेप से बढ़िया से बताऊंगी। ये पनीर को मैं थोड़ा सा कपड़े में अच्छी तरह से पोंछ ले रही हूँ। इससे जो डर्ट्स होते हैं वो भी निकल जाते हैं और जो पनीर में थोड़े पानी रहते हैं ना, वो भी अच्छी तरह से सूख जाते हैं। तो कॉटन के कपड़े पे आप इस तरह से रख करके अच्छी तरह से रैप करते हुए इसको सुखा लीजिएगा, डैब डैब करिए के सुखा लीजिएगा। अब ये अब ये बिल्कुल सूख गया है, इसको मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी और फिर मैं इसमें कट्स लगाने वाली हूँ। जितने बड़े मेरे को चाहिए पकौड़े के लिए उसके हिसाब से ही मैं कट्स लगाने वाली हूँ। ये छोटे वाले टुकड़े को मैंने सिर्फ दो भाग में किया है क्योंकि ये कट्स लगने के बाद मुझे वापस से इसमें फिलिंग करनी है। मैं एक्चुअली आपको यही बताने वाली थी, यही ट्विस्ट था मेरा कि मैं पनीर को भरवा पनीर जैसे बनता है ना वैसे बनाने वाली हूँ, Bharwa paneer ke pakode. तो इसके लिए मैं पहले सबको कट कर लूँ और कट करने के बाद मैं बहुत ज़्यादा छोटे और छोटे टुकड़े नहीं बना रही हूँ, थोड़े से बड़े रहेंगे। आपको दिखाती हूँ कैसे रहेंगे। हाँ, बिल्कुल ऐसे ही। और अब आप चक्कू लेकर के उसको बीच में कट कीजिएगा, जैसे अभी मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि कैसे कट करना है। हाँ, बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से कट कीजिएगा क्योंकि पनीर बहुत ही सॉफ्ट होते हैं तो टूटे नहीं। अब देखिए इस तरह से हम मैंने एक साइड में छेद कर लिया है, पीछे के साइड में जुड़ा हुआ रहेगा और आगे के साइड में आ, सिर्फ ये ओपन रहेगा। ये देखिए ये ओपन है इस साइड में और पीछे के साइड में जुड़ा हुआ रहेगा। तो ऐसे ही मैंने सारे कट कर लिए हैं। अब मैं इसमें मसाले या चटनी भरने वाली हूँ। तो पहले मैं चटनी भरती हूँ। मेरे टोटल आठ पीस कट किए हैं, तो मैं चार जो है चटनी भर के दिखाऊंगी और चार में आपको मसाले भर के दिखाऊंगी। आप मैंने धनिया की सिंपल वाली जो चटनी होती है ना, धनिया पुदीने की, वो मैं डाल रही हूँ। आप इसके जगह पे शेजवान चटनी या फिर आ, पिज़्ज़ा सॉस, कोई भी सॉस डाल सकते हैं, टोमेटो सॉस वो भी डाल सकते हैं। और इस तरह से आप अंदर थोड़ा थोड़ा इसमें फीलिंग भर दीजिए चटनी का और फिर हल्का सा प्रेस करके एक्स्ट्रा जो रहेगा वो निकाल लीजिएगा। इस तरह से करके मैंने चार जो है चार पनीर में चटनी भर दिया है। अब मैं मसाले भरने वाली हूँ। मसाले में मैं चाट मसाला आधा चम्मच, आधा चम्मच काली नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च लिया है, कश्मीरी लाल मिर्च, और सबको एक बार मैं मिक्स कर लूंगी। सूखा ही सब मैंने आधा आधा चम्मच ही इस चम्मच से ही नाप करके मैंने लिया है आधा चम्मच। सबको एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी। अब मैं थोड़ा थोड़ा ले करके अभी आपको दिखाती हूँ कैसे भरना है। ये पनीर को हल्का सा आप का मुंह खोल दीजिएगा और इसमें थोड़ा सा चम्मच की मदद से मसाले डाल दीजिएगा। मसाले डाल करके वापस से वैसे ही प्रेस करके एक्स्ट्रा निकाल दीजिएगा, जो भी अगल बगल से हो वो सब एक्स्ट्रा निकाल दीजिए। अगर आपको हमारा चैनल हमारी रेसिपी पसंद आता है तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और पास के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कोई भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। इस तरह से भर करके पनीर बनाएंगे तो पनीर आपके फीके नहीं लगेंगे, अंदर भी बहुत स्वादिष्ट लगेंगे आपको। नहीं तो ऐसे पनीर के paneer ke pakode बनते तो हैं लेकिन वो थोड़े से फीके रह जाते हैं। इस तरह से बनाएंगे तो बिल्कुल फीके नहीं रहेंगे। और ऐसे ही करके मैंने सब में भर दिया है। अब चलते हैं बेटर देखते हैं।
तो बेटर मेरा बिल्कुल बन करके रेडी है। इसमें मैं थोड़ा सा हींग डाल रही हूँ। हींग बस एक चुटकी के बराबर ही डालिएगा। और थोड़ा सा मैं मीठा सोडा या खाने वाला सोडा या बेकिंग सोडा, जिस भी नाम से आप इसे बुलाते हैं, वो मैं, वो भी मैं एक चुटकी के बराबर ही डाल रही हूँ। और फिर दोनों को अच्छी तरह से चम्मच के मदद से या विस्कर के मदद से फेंट लीजिएगा। अब चलिए हम लोग पकौड़े बनाते हैं। तो मैंने तेल को अच्छा गर्म कर लिया है और इस तरह से मैं एक पनीर लेकर के अच्छी तरह से बेसन में डिप किया और फिर मैं इस तरह से कढ़ाई में छोड़ दूंगी। ऐसे ही करके मैं बाकी के भी डालने वाली हूँ। देखिए मैं आपको पास से भी दिखा रही हूँ। तो एक मैंने बहुत करीब से आपको दिखा दिया है, बाकी मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके आपको दिखा रही हूँ। ऐसे ही मैं चार डाल रही हूँ एक बार में। आप ज़्यादा भी डालना चाहें तो डाल करके बना सकते हैं। और जब ये एक साइड में ऊपर गोल्डन हो जाए ना, और हाँ एक ज़रूरी बात कि आँच आप जब भी पकौड़े डालें किसी भी चीज़ के तो आँच तेज ही रहना चाहिए। और अब मैं पलट रही हूँ, इस वक्त मैं आँच को स्लो कर दूँगी, फ्लेम को लो कर दूँगी और इस तरह से उलट पलट करके मैं पकौड़े पका लूँगी। देखिए काफ़ी क्रिस्पी हो चुके हैं, मैं इनको एक एक करके निकाल रही हूँ, बिल्कुल गोल्डन दिख भी रहा है। ऐसे ही आपको सारे पकौड़े बना करके रेडी करने हैं। अब ये पकौड़े बन करके बिल्कुल रेडी हो गए हैं। अब चलिए सर्व करके देखते हैं। ये देखिए मैंने सर्विंग प्लेट में इसको निकाल दिया है और ये मैंने धनिया की चटनी ली है। इसकी रेसिपी भी मैं पहले दे चुकी हूँ। अब मैं फॉक के मदद से आपको दिखाने वाली हूँ कि ये पकौड़े कितने क्रिस्पी और कितने क्रंची बने हुए हैं। ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, साउंड ही सब कुछ बता रहा है कि ये कैसे हुए हैं। अब मैं एक पकौड़े को आपको कट करके दिखाती हूँ। तो कट करके दिखाने वाली हूँ कि ये कितने अच्छे से स्टफिंग भरे हुए हैं और कितने प्यारे लग रहे हैं, कितने सॉफ्ट हैं अंदर से। दिख रहा है ना आपको? तो आप अपने घर पे बनाइए और सबको खिलाइए, सबको बहुत अच्छा लगेगा। साथ ये वीडियो मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। वीडियो देखने के लिए आप सबों का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.